नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं सत्यागनी न्यूज चैनल स्टूडियो ब्रिटेन होंग कॉंग के उच्छितम ने आले से अपने जजों को वापिस बुलाने पर विचार कर रहा है यह जानकारी ब्रिटेन के विदेश सच्छिव जॉमिनेक राब ने दी है उन्होंने बताया कि चीन होंग कॉंग में अंतराश्ट्री अदायतों का निरंतर उलंगन कर रहा है इसलिए इस निर्णाय पर विचार किया जा रखा है विदेश सचिव ने बताया कि उन्होंने ब्रिटेन के सुप्रीम कोर्ट के अध्यक्ष लॉर्ड रीड से इस संबंद में विचार विमर्ष किया है वो लेखने हैं कि 13 विदेशी जज गैर स्थाई जजों के तोर पर होंग कॉंग की शीर्ष अदालत में नियुक्त हैं होंग कॉंग की नेता कैरी लेम विदेशी जजों के नियुक्त रहने के कारण 59 सुपतंतरता पर निरंतर टिपड़ी करती रही हैं ब्रेटेन ने होंग कॉंग पर 150 वर्षों तक शासन किया गए और 1997 में इसको एक समझोते के तहर चीन को सौपाता चीन ने नागरे का दिकारों का हनन करने वाले नए सुरक्षा कानून को इस साल जून में लागू किया गए तब ही से ब्रेटेन से तना तनी चल रही